हेलो मेरी फैमिली, कैसे हो आप? डिजिटल दुनिया के तमाम दोस्तों का मैं आरडी हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। स्क्रीन पे आपको दिख गया होगा अनुपात समानुपात में तृतीयानुपाती के हम बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस को आज डिस्कस करने वाले हैं। कल हमने इस सीरीज का आगाज किया था और शुरू से ये सिलसिला चतुर्थानुपाती से चालू हुआ था और आज हम तृतीयानुपाती के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन और चतुर्थानुपाती के कुछ प्रश्न करने वाले हैं। मैं आपको दिखा दूँ कि कल हमने क्या देखा, थोड़ा बहुत रिवीजन करवा दूँ। चतुर्थानुपाती के बेहतरीन क्वेश्चन देखे थे जो पिछले दिनों तमाम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपसे बार-बार पूछे जा रहे हैं। चतुर्थानुपाती ज्ञात करना यानी कि चौथे को कुछ मानिए, फिर इन्हें समानुपात में लगाइए चारों को, फिर मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर करके हम चतुर्थानुपाती ज्ञात करते थे। कुछ ऐसे क्वेश्चन डेसिमल वाले, कुछ थोड़े से मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन जिनमें कुछ इस प्रकार के मामले होते हैं जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं। ये चतुर्थानुपाती ज्ञात किया था, कुछ कॉमन लेकर इनमें से काटा था और चौथे पद को हमने कुछ माना, समानुपात में लगाया, ऐसा कुछ किया। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए। हमारी मैथ सीखो एक प्लेलिस्ट है, इसमें ये जो छोटे वीडियो और बेहतरीन क्वेश्चन विशेष और टॉपिक विशेष वीडियो होते हैं वो उसमें आपको मिलेंगे। बाकी प्लेलिस्ट को भी आप विजिट कर सकते हैं और मेरा जो नंबर है उससे RD maths charger Telegram channel है, उससे आप जुड़ सकते हैं। चलिए आपका ज्यादा वक्त जाया नहीं करूंगा और कुछ प्रश्न मैं दिखाता हूं आज कौन से क्वेश्चन देखेंगे। जैसे तृतीयानुपाती क्या होता है, 18 और 12 का कुछ ऐसे पूछता है। चौबीस छत्तीस का तृतीय समानुपाती क्या होगा, इस प्रकार से कुछ प्रश्न पूछे हुए हैं। छत्तीस बारह के तृतीयानुपाती का वर्ग क्या होगा, इसी प्रकार से कोई डेसिमल दशमलव वाली संख्या देके तृतीयानुपाती पूछते। कुछ आपके पास चर अचर A B three A B A square B का तृतीय समानुपाती कोई पूछ ले आपसे। कई बार ऐसे कह देता है अड़तालीस एक्स स्क्वायर और सत्ताईस समानुपात में लगाकर एक्स का मान फाइंड कीजिए। कई बार चतुर्थानुपाती और तृतीयानुपाती के कुछ मिक्स के क्वेश्चन और उनका अनुपात लगाने के लिए आपसे कहता है। ऐसे ही कुछ तृतीयानुपाती और चतुर्थानुपाती के संबंधात्मक अनुपात देता है और फिर बी और सी का अनुपात आपसे पूछता है। बहुत ही लेटेस्ट क्वेश्चन और जबरदस्त क्वेश्चन हम आज इसमें आपसे डिस्कस करने वाले हैं। तो इन सभी प्रश्नों का सॉल्यूशन आप इजी तरीके से कर पाए उसके लिए करना यह है आपको कि मेरे साथ शुरू से एंड तक आपको बने रहना है। तो ये कुछ प्रश्न थे।
जो आपकी स्क्रीन पे अभी चले हैं, इन सभी को आपको सोल्व करने के लिए मेरे साथ बने रहना बहुत जरूरी है। तो स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है तृतीयानुपाती आज हम पढ़ेंगे और तृतीयानुपाती क्या होता है ये सारी चीजें आज आप मेरे साथ देखेंगे। सबसे पहले मैं थोड़ी सी बात कर दूं कि चतुर्थानुपाती क्या होता है, फिर हम आएंगे कि ये तृतीयानुपाती क्या होता है। कल हमने ऐसे पढ़ा कि यदि मान लो कोई आपसे चतुर्थानुपाती पूछे, ध्यान रखिएगा भाई, चतुर्थानुपाती आपसे कोई पूछता है, फोर्थ प्रोपोर्शन आपसे कोई पूछता है, तो जैसे आपके पास में ए बी और सी है, इसका चौथा अनुपाती, तो चौथे को मैंने कैसे कबूतर माना था, कुछ मानिए, तीन नंबर आपको देता है, फिर कहता है चतुर्थानुपाती बताइए, तो चौथे को कुछ मानिए। देखो कोई फॉर्मूला आपको याद नहीं करना है, इन चारों को समानुपात में लगाइए, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर कर दीजिए, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर करेंगे तो मध्य पदों का गुणनफल फिर बाह्य के बराबर कर दें, कुछ इनमें कट रहा हो तो आप काट सकते हैं, तो बाहर हो जाएगा ए गुणा कैसे कबूतर और बी गुणा सी हो जाएगा। फिर इस ए को मैं नीचे ले जाऊंगा, बी गुणा सी बटा ए हो जाएगा मेरे पास में। और ये बिल्कुल आसान वाले क्वेश्चन है, इन्हें आप आसानी से कर सकते हैं। तो तृतीयानुपाती अब हम बात करेंगे, कल हमने चतुर्थानुपाती सीखा था। चतुर्थानुपाती होता है कि बी और सी को गुणा करके ए का भाग दे दें। ऐसा कोई फॉर्मूला आपको याद नहीं करना है, सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि चौथे को कुछ मानना है। अब आपसे कोई ये पूछे कि सर तृतीयानुपाती किसे कहते हैं, सुनिएगा, तृतीयानुपाती में दो नंबर आपको देगा, जैसे ए और बी दिया, तीसरे को आप कैसे कबूतर मानिए, कुछ ना कुछ मानिए। मैं कैसे कबूतर मानता हूं, आप एक्स मान सकते हैं, पी मान सकते हैं, जो भी आप माने, जो वहां से मैच नहीं हो रहा हो ऐसा कुछ मान सकते हैं। मैं ज्यादातर के कबूतर मानता हूं। तो अब देखिए ए अनुपात बी, पहले दो का अनुपात बराबर कर दीजिए अगले दो के अनुपात के साथ बी अनुपात के। देख पाए होंगे, बहुत ही आसान सी बात है। अब मध्य पदों का गुणनफल हो जाएगा बी स्क्वायर और बाह्य पदों का गुणनफल हो जाएगा कबूतर को ए से गुणा करेंगे। अब इस कै का मान आएगा वो तृतीयानुपाती होगा, बी स्क्वायर बटा ए होगा। ऐसे आपको सूत्र याद नहीं करने हैं, ये तो मैंने वैसे बताया है आपको कि आप थोड़ा सा बेसिक इसका समझ जाएं।
प्रश्न परीक्षा में आए तो तृतीयानुपाती कैसे ज्ञात करना है? चतुर्थानुपाती में चौथे को कुछ मानते हैं, तृतीयानुपाती में तीसरे को कुछ माने। शॉर्ट में बारह अट्ठारह को आप अट्ठारह और बारह को इसी क्रम में लगाएं। तीसरे व्यक्ति को कैसे कबूतर माने, एक्स माने, कुछ भी माने, क्या मानता हूं मैं। फिर इनका अनुपात लगाएं, पहले दो का अनुपात अगले दो के बराबर कर दे। अगले वाले लास्ट वाले दो कौन है, बारह को डबल लिखना है। इस प्रकार से तीन लोगों को समानुपात में लगाएं, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर करें। अब इनमें से कुछ कट रहा है उसे काटे, काटना सीखिएगा। कुछ बच्चों को इसमें काटना कम आता है, वो देखिए। देखिए मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर कर सकते हैं, लेकिन ये करने से पहले थोड़ा सा आप काटिएगा। काटेंगे क्या, जैसे पहले इन दो पदों को काट सकते हैं, जैसे 18 और 12 को काटूं, 6 से डिविजिबल है, 6 तिया 18, 6 दुआ 12। और क्या काट सकता हूं, देखिए इसका जो पहला पद है वो इधर वाले पहले पद को काट सकता है। आप चाहें तो इस तीन से इस 12 को काट सकते हैं, लेकिन इस दो से 12 को नहीं काट सकते। इसमें जो चार पद हैं उसमें पहले पद को आप तीसरे पद से काट सकते हैं। जैसे मैं हाईलाइट कर रहा हूं, यहां जो नंबर आएगा वो यहां वाले नंबर को काट सकता है, ये जो दूसरे वाला नंबर है वो चौथे नंबर को काट सकता है, यदि कुछ इनमें से कट रहा है तो। चलिए मैं तीन से काट देता हूं, यहां तीन कट जाएगा, बारह को काट देगा चार बार। अब आप कहेंगे सर मध्य पदों का गुणनफल हो गया आठ और बाह्य पदों पे बच गया कबूतर। बहुत आसान है तृतीयानुपाती। आज से आप अपने दिमाग में लिख लीजिए कि करना कुछ नहीं है आपको, जब भी कोई तृतीयानुपाती के बारे में आपसे पूछे तो तीसरे पद को कुछ मानिएगा। चलिए एक और बेहतर सा क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है और इसको लगाते हैं। चौबीस और छत्तीस का तृतीयानुपाती क्या होगा या तृतीय समानुपाती क्या होगा, आपको करना क्या होता है, बहुत छोटी सी बात, ज्यादा कुछ नहीं करना होता है। आपको चौथ तीसरे को कुछ मानना होता है। चौबीस, छत्तीस और तीसरी संख्या को कैसे कबूतर, एक्स वाई जेड कुछ भी मानिए, इन तीनों को समानुपात में लगाइए। आप कहेंगे सर चौबीस का अनुपात छत्तीस के साथ ये बराबर होगा, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर कर दे, ऐसे लगा ले, ये समानुपात हो गया। अब आपको ना कोई सूत्र याद करना ना और कोई उल्टा सीधा अड़म दड़म याद करना। यहां से निकलकर मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर कीजिए, लेकिन पहले आप काटना सीखिए। काटते कैसे, इसके पहले दोनों पद आपस में कट सकते हैं, ये पहले वाला इसको काट सकता है। जैसे कोई आपसे कह रहा हो कि इसमें कौन किसको काट सकता है, तो ये फर्स्ट वाला नंबर इस सेकंड वाले नंबर को काट सकता है, ये फर्स्ट वाला इस तीसरे को भी काट सकता है, पहला और तीसरा भी आपस में काट सकता है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें।
देखिए 24 को मैंने 12 से काटा, दो बार डिविजिबल है, 12 से काटा तीन बार कटता है, दो अनुपात तीन बना। फिर मैं इस पहले को इस तीसरे से भी काट सकता हूं, इस दूसरे को चौथे से भी काट सकता हूं, तो इस दो को मैं इस 36 से काट सकता हूं। बाद में काट लें, पहले ही काट लें तो ज्यादा सही रहेगा। मध्य पदों का गुणनफल अब बाह्य के बराबर कर दें। आप कहेंगे सर शुरू में तो कुछ बचा नहीं, एक बचा है यहाँ तो, तो कबूतर एकम कबूतर आएगा और बीच में तीन गुणा अट्ठारह बचेगा, उसे आप कहते हैं चौवन। छोटे मोटे गुणा हो तो उसे मन में ही करें, पेन पेपर से आप उसे गुणा नहीं करें। पढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, और नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन वो ही तृतीय समानुपाती का प्रश्न आपके लिए स्क्रीन पे आ चुका है और कोशिश कीजिए कि ये प्रश्न आप कर पाए। इसे वैसा ही प्रश्न 10-12 सेकंड की बात होती है। तृतीय समानुपाती ज्ञात करना है, फिर उसका वर्ग भी करना है। इस बात को नोट कर लीजिए, तृतीय समानुपाती का वर्ग ज्ञात करना है। तो आप कहेंगे सर 36 बहुत छोटी सी बात है, 36 12 और तीसरे को कुछ मानिए, कैसे कबूतर मानिए, ये तृतीयानुपाती निकालने का एक तरीका है। पहले दो का अनुपात यानी 36 का अनुपात 12 के साथ बराबर कर दीजिए 12 का अनुपात कबूतर के साथ। पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर कर देना है, चाहे से चार पद हो चाहे से तीन पद हो। अब आपको काटने का ध्यान रखना है। काटने का कैसे, इनमें से कौन कौन कटेंगे मेरे भाई, तो आप कहेंगे सर यहां 36 को 12 से काट लीजिए, बारह तिया छत्तीस, बारह एकम बारह, और पहला पद है वो तीसरे को काट सकता है, तो आप तीन एकम तीन और चार तिया बारह। मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर करते तो कैसे कबूतर बाहर की साइड आता और मध्य पदों का गुणनफल चार एकम चार आता। अब देखिए तृतीयानुपाती पूछता तो मैं यहां से उत्तर लगाता सी, लेकिन ये उत्तर गलत है। प्रश्न ने पूछा है कि इसका वर्ग कितना होगा, तो देखिए मेरे भाई इसका वर्ग करेंगे तो चार का वर्ग होगा सोलह। D option is the right answer. बहुत आसान है, तृतीयानुपाती निकाल पाना बहुत इजी है, आसानी से निकाल सकते हैं। बढ़ते हैं कुछ मेरे साथ, लास्ट तक बने रहिएगा। ऐसे ही और मॉडरेट क्वेश्चन दिखाने वाला हूं जो आपने वीडियो की शुरुआत में झलकियां उनकी आपने देखी थी, और मेरे साथ आप जुड़े रहें। एक जरूरी सूचना कि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो पसंद आए तो आप लाइक शेयर इसे जरूर कीजिएगा, वो जरूरी है हमारे मोटिवेशन के लिए और हमें एक नई ऊर्जा देता है जो आपके लिए नया नया कंटेंट और जल्दी जल्दी वीडियो लाने का मन करता है। चलो तो लाइक शेयर आप करते ही हैं, साथ ही साथ मेरे स्टडी ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं। निन्यानवे अट्ठाईस।
नौ सौ तीस नौ सौ सतहत्तर ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है और व्हाट्सअप पे आप एसएमएस कीजिए और तमाम जो लिंक आए उनको फॉलो कीजिए और RD Sir के सभी ग्रुपों से आप स्टडी ग्रुपों से जुड़ जाएंगे, जहां इनकी पीडीएफ, वीडियो, तमाम तरह की वो सारा कंटेंट जो आपको आगामी एग्जाम में सरकारी नौकरी के सफर को पूरा करवा दे। चलो तो अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। एक प्यारा सा कमेंट आप मेरे लिए छोड़ सकते हैं, जो भी आपके गिला शिकवा हो वो कमेंट बॉक्स में आप टाइप कर दीजिए। कोशिश करूंगा उसी टॉपिक पे कुछ वीडियो और आगामी वीडियो में कुछ उनके सुधारों की। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है और तृतीयानुपाती अब आप निकालना सीख चुके हैं। पहले वाला पॉइंट वन है, दूसरे वाला जीरो पॉइंट वन टू है और तीसरा अनुपाती चाहिए तो तीसरे को कुछ मानिए। बहुत आसान चीज। अब आप कहेंगे सर जैसे ही हमने तीसरे को कुछ माना इनको अनुपात में लगाइए, पॉइंट वन का अनुपात कीजिए, पहले दो का अनुपात यानी पॉइंट वन और जीरो पॉइंट वन टू का अनुपात बराबर कर दीजिए, लास्ट वाले जीरो पॉइंट वन टू का अनुपात कबूतर के साथ, मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर। अब आप कहेंगे सर इसमें से कुछ काट लें क्या हम? बिल्कुल जी हाँ, यदि आप कुछ काटना चाहते हैं तो पहले आप एक जीरो ड्रॉ कीजिए। कुछ ऐसा आप अवश्य ध्यान रखें, पहले वाले में एक छोड़ के दशमलव है तो सभी में दो दो छोड़ के बना लें, जिससे वो काटने में आसानी रहती है। क्यों रहती है? देखिए फर्स्ट वाला पद हो गया अब दस बटा सौ, सुनना मेरी बात को ध्यान से, दूसरा पद हो गया बारह बटा सौ और बराबर तीसरा पद हो गया बारह बटा सौ और बराबर हो अनुपात हो गया कबूतर, यहां अनुपात है। अब आप इन दोनों में सौ से सौ को काट सकते हैं, पहला वाला पद इसको काट सकता है या फिर मध्य पदों का गुणनफल आप तुरंत से फुर्ती से बाह्य पदों के बराबर कर दीजिए, तो मध्य पदों का गुणनफल बारह गुणा बारह होगा और बाह्य पदों का गुणनफल होगा कितना, बारह गुणा बारह बटा सौ होगा और इसके नीचे सौ भी है, यहाँ वाला सौ कट गया है और बाह्य पद हो जाएंगे दस कबूतर। अब आप कहेंगे सर ये दस कबूतर है, उसका दस भी हम उधर भेज दें क्या, इस दस को भी हम यहाँ नीचे भेज देते हैं। अब ये हो गया एक सौ चौवालीस बटे हजार, एक सौ चौवालीस बटे हजार को मेरे भाई पॉइंट जीरो वन फोर फोर कहते हैं। सेकंड ऑप्शन आपका राइट आंसर होता। कुछ नहीं करना है, मध्य पदों का गुणनफल बाह्य पदों के गुणनफल के बराबर करना है, तृतीयानुपाती के लिए तीसरे को कुछ मानना है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना। तीसरे को कुछ माना, तीन पद आपके पास होंगे, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर कर दें। चार पद होते हैं चतुर्थानुपाती में, चौथे को कुछ मानते हैं, चार पद होते हैं, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर किया था। वो कल वाले वीडियो में किया था, वो वीडियो आपने नहीं देखा, प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए, जाइए और उस वीडियो को भी आप देखिए, या ऊपर आई बटन में मिलेगा वो आपको वीडियो, वहां से देख सकते हैं। चलिए एक ए स्क्वायर बी और थ्री ए बी का तृतीय समानुपाती ज्ञात करना है। एक और खूबसूरत सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, और जल्दी से चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब कर लें। और थोड़ी देर पहले मैंने एक नंबर बताया, वहां आप मुझे व्हाट्सअप एसएमएस कर सकते हैं। प्रश्न का जवाब मिल ही गया होगा, तृतीयानुपाती कैसे निकालते हैं, तो ए स्क्वायर बी एक पद है, फिर थ्री ए बी एक पद है, तीसरे को कुछ मानिए, कैसे कबूतर मानता हूं, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर कीजिए। आप कहेंगे सर ए स्क्वायर बी का अनुपात लगाइए, थ्री ए बी के साथ बराबर कर दीजिए, थ्री ए बी का अनुपात कैसे कबूतर के साथ, कै के साथ। अब कुछ भी नहीं करना, इन्हें काटना है। आप कहेंगे सर बी से ये बी कट जाएगा, बिल्कुल सही बात। इस ए से ये ए गुणा ए है तो एक ए कट जाएगा। ध्यान दीजिए ए स्क्वायर का मतलब होता है ए मल्टीप्लाई ए, उसमें से एक ए को मैंने यहां से काट दिया, मेरे पास बचा ए बचा शुरुआत में, यहाँ तीन बचा और फिर बचा थ्री ए बी अनुपात कबूतर। ये पहले वाला लास्ट वाले तीसरे को भी काट सकता है, फर्स्ट वाला थर्ड वाले को काट सकता है। ये बात भी ध्यान रखें, ये फर्स्ट वाला पद इस तीसरे पद को काट सकता है, बराबर के दूसरी साइड में जो पहला पद है वो इधर वाले पहले से कट सकता है, दूसरे वाला पद है वो उधर वाले दूसरे से कट सकता है, लेकिन आप नहीं काटते तो मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर कर दें। चलिए मैं काट लेता हूं, ये ए है वो यहां से ए को काट देगा, यहां वन बच गया, मध्य पदों का गुणनफल अब बच गया नाइन बी, नौ और बी बचा, मध्य पदों का गुणनफल, बाह्य पदों का गुणनफल मेरे भाई सिर्फ कबूतर बचा, और तृतीयानुपाती कबूतर को माना था, तृतीयानुपाती का मान नाइन बी आ गया। नो भी आपका राइट आंसर होता। देखिए थाना ये बहुत आसान क्वेश्चन, और ऐसे पिछले दिनों आपने देखा ये पेपर का ही स्क्रीनशॉट है, और मैं इसीलिए आपको दिखा रहा हूं कि पिछले दिनों कुछ अच्छे क्वेश्चन आपसे पूछे गए और ये ज्यादा मुश्किल नहीं थे, आप कई बार इन्हें मुश्किल मान बैठते हैं।
कम गणित आने वालों के लिए भी अच्छी बात है। अब ये देखिए, ये समानुपात में है, पद आपको तीन दिए हैं, कहा है ये समानुपात में है, और बताइए कैसे आप x का मान निकालेंगे। तो इन तीनों को समानुपात में, अभी हमने ऐसा सीखा कि तीन जनों को समानुपात में लगाते कैसे हैं। चलिए ये तीन लोग हैं, क्रमिक अनुपात कह दे, समानुपात कह दे, ऐसे कहे तो आपको इनको अनुपात में कैसे लगाते हैं। पहले दो का अनुपात, फर्स्ट वाले दो का अनुपात बराबर कर दीजिए अंतिम दो के अनुपात के साथ में। अब मध्य पदों का गुणनफल बाह्य पदों के गुणनफल के साथ गुणा कीजिए तो आप कहेंगे अब कटने का कोई काम नहीं है, x वाली चीजें ऐसे संख्याओं को नहीं काटती, तो मध्य पदों का गुणनफल x का पावर चार हो जाएगी और बाह्य पद हो जाएंगे 48 गुणा सत्ताईस। सुनिएगा मेरी बात, अब आपको ये चेक करना है कि किसकी पावर यहाँ चार बनी, तो इनको गुणा नहीं करें भाई। देखिए आप गुणा करेंगे तो आगे आगे बड़ा गुणा भी हो सकता है, ये तो छोटा गुणा था। मैं इसको तोड़ूंगा, कैसे तोड़ूंगा, ये सोलह गुणा तीन होता है और सत्ताईस तीन गुणा तीन गुणा तीन होता है, ये तीन की पावर तीन होता है। सोलह को दो की पावर चार कहते हैं और ये तीन की पावर चार हो गया। तो मैं पूछूं x की पावर चार तो x बचेगा दो गुणा तीन, चार चार पावर दो पे और तीन पे है तो x का मान हो जाएगा सिक्स। बहुत सिंपल सी बात थी। ये अड़तालीस गुना सत्ताईस होता है, उसका थोड़ा गणना का ध्यान दीजिए, मैंने उसको सोलह गुना तीन लिखा है, फिर सत्ताईस को तीन गुणा तीन गुणा तीन लिखा है और ऐसा लिख के मैंने उसे काटा है। तो आपको ऐसा दिख रहा होगा कि अड़तालीस को सोलह गुना तीन लिखा तो फिर उधर तीन की पावर तीन था, तीन की पावर चार बन गया, फिर दो की पावर चार बन गया, फिर हमने x की पावर चार से उनको कंपेयर किया तो x बराबर दो गुणा तीन बन गया। तो हमारा उत्तर हो गया यहां से छह। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और, और ये भी एक तृतीयानुपाती की तरह ही क्वेश्चन था। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन अब चतुर्थानुपाती और तृतीयानुपाती दोनों का मिक्सअप क्वेश्चन है और दोनों के चतुर्थानुपाती निकालिए, फिर तृतीयानुपाती निकालिए, फिर इन दोनों का अनुपात निकालिए, ऐसा कुछ आपसे क्वेश्चन में कहा है। तो ऐसा से भी डरे नहीं। सबसे पहले आपको यहां से जो पहला पार्ट है क्वेश्चन का, संख्या जो दी गई है इनका चतुर्था समानुपाती निकालना है। चतुर्थ समानुपाती कैसे निकालते हैं, कल भी देखा, नहीं देखा तो अभी सीख जाएंगे। पांच का आठ का बराबर कर लें पंद्रह, और चौथे को मान ले कबूतर, तीन देगा, चौथे को कबूतर माने, पहले दो का अनुपात अगले दो के बराबर होगा। चौथे यानी चतुर्थानुपाती को क्या कबूतर मानिए, पांच और आठ का अनुपात लगाइए, पंद्रह और कबूतर का अनुपात लगा के इन्हें बराबर कीजिए। अभी मैंने कहा था इसमें से कुछ काट भी सकते हैं आप।
काटेंगे क्या? पहले वाला पद इसके दूसरे पद को काट सकता है, पहले वाला पद यहाँ ये तीसरा है उसको काट सकता है, तो पांच इसको काटेगा, पांच दिया पंद्रह। कभी भी पहले को दूसरे से, पहले को तीसरे से काट सकते हैं, दूसरे को चौथे से भी काट सकते हैं, कटे तो काट सकते हैं। ये पहले कर ले, काटने का काम पहले करेंगे तो कम लिखना पड़ेगा, जल्दी से उत्तर आएगा, गणना में वक्त कम जाया होगा। अब मध्य पदों का गुणनफल हो गया आठ तिया चौबीस, तो मध्य पद चौबीस और बाह्य पद कबूतर, चौथा समानुपाती आ गया चौबीस। अब इसी प्रकार से मैं तृतीय समानुपाती भी निकालूंगा यहां से। अब कोई कहे कि तृतीय समानुपाती कैसे निकालोगे, तो मुझे बारह का तीस का तृतीय समानुपाती, तीसरे समानुपाती को मैं कुछ मानता हूं, कुछ भी मान लीजिए, कबूतर इधर मैंने मान लिया है तो इधर खरगोश मानिए। तो अब इनका अनुपात लगाता हूं, बारह अनुपात तीस बराबर हो जाएगा तीस अनुपात खरगोश, ऐसे। अब इन्हें काटिए, इसमें से कुछ कट रहा है उसे काट लीजिए, यदि ज्यादा बड़ा हो और कट नहीं रहा हो तो आप इसको है उसी पोजीशन में भी गुणा कर सकते हैं। देखिए मैं छह से काटता हूं, छह दुआ बारह, छह पंजे तीस, फिर ये पहला तीसरे को काट सकता है, ये पंद्रह बार काटेगा, तो बाह्य पदों का गुणनफल आएगा छह और मध्य पदों का गुणनफल आएगा पांच गुणा पंद्रह। ये अनुपात पूछे तो ये बड़ा गुणा हो तो इसे गुणा नहीं करें, वैसे ये छोटा ही गुणा है, पंद्रह गुणा पांच आप कर सकते हैं। अब कह रहा है तृतीय समानुपाती और प्रथमा चतुर्थ समानुपाती और तृतीय समानुपाती का अनुपात बताइए, तो यहां से आप अनुपात बता देते, बहुत छोटी बात है। अनुपात कैसे कि जो चतुर्थानुपाती है और जो तृतीयानुपाती है उसका अनुपात, चतुर्थानुपाती कितना आया था दोस्त चौबीस, और तृतीयानुपाती पांच गुणा पंद्रह पिचहत्तर, पिचहत्तर नहीं भी बनाए तो पांच गुणा पंद्रह लिख लें, क्योंकि अभी ये कटेगा और तो आप इसे गुणा नहीं भी करें तो भी चलेगा। तीन से काटता हूं, पांच दिया पंद्रह, और तीन से काटता हूं, तीन से काटा इधर पंद्रह को पांच बार और तीन से काटा आठ बार, तो इधर आएगा दोस्त आठ और इधर आएगा पच्चीस। बहुत आसान, चौथा आपका यहां से राइट आंसर होता। तो कुछ ऐसे प्रश्न आएंगे जिनमें आपको चतुर्थानुपाती के साथ में तृतीयानुपाती निकालना होगा, फिर उन दोनों का अनुपात भी निकालना होगा। छोटे नंबर हो पूरी गणना करें, बड़े नंबर हो तो ये जो मध्य पदों का गुणनफल वगैरह उसको गुणा में लगाकर ही छोड़ दें। चलिए बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की ओर। बेहतरीन से क्वेश्चन है, मॉडरेट, एक दो आगे, अभी वीडियो समाप्ति की ओर है, दो तीन क्वेश्चन और हैं, आप बने रहिए मेरे साथ।
ये भी वैसा ही क्वेश्चन है जैसा पिछला था। आप इसका चतुर्थानुपाती लगाइएगा, चौथे अनुपात को कैसे कबूतर मानिए, यहाँ पर चौथे अनुपात को कुछ ना कुछ मानिए। तो अब इन चार का अनुपात कैसे करेंगे, पहले दो का अनुपात दो अनुपात चार बराबर कर देंगे छह अनुपात कबूतर, ये चतुर्थानुपाती आएगा, काटिएगा, दो से काटो चार को दो बार, फिर मध्य पदों का गुणनफल छह गुणा दो बारह और बाह्य आएगा कबूतर, चौथा अनुपात आ गया बारह। अब मैं कहूं तृतीयानुपाती तो चार आठ और तीसरे अनुपात को कुछ मानिए, कैसे खरगोश मानिए, ये तृतीयानुपाती कुछ भी मानिए, यहाँ एक्स मानिए, पी मानिए, क्यू मानिए, वो इन चार आठ में मिलने वाला नहीं, वो इनसे अलग मान ले आप, ऐसा कोई चर मान ले, कैसे कबूतर मान ले, खरगोश मान ले, मैंने क्या इधर मान लिया, खे मान लिया, इससे कोई घबराए नहीं कि यहाँ पर माने क्या। चलिए तो भाई चार का अनुपात आठ के साथ, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर कर लें, ये खे से खरगोश मान लिया, चार काटेगा आठ को दो बार, मध्य पदों का गुणनफल आएगा सोलह, बाह्य पदों का गुणनफल आएगा खरगोश। अब इन दोनों का भी अनुपात, चतुर्थानुपाती का अनुपात और तृतीयानुपाती का अनुपात लगाना है, तो फोर्थ प्रोपोर्शनल आपके पास आया है ट्वेल्व है और third proportional आया है आपके पास में सोलह। काट दीजिएगा मेरे भाई, चार से काटिए, चार तिया बारह, चार से काटेंगे ये चार बार डिविजिबल है, तीन अनुपात चार आपका राइट आंसर होगा। तो चौथा अनुपात चौथे को कुछ मानिए, तीसरा अनुपात तृतीयानुपाती तीसरे को कुछ मानिए, समानुपात में लगाइए और उत्तर बना डालिए। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और क्वेश्चन क्या है, अब की बार थोड़ा मजा आने वाला क्वेश्चन है। अगले दोनों ही क्वेश्चन बेहतरीन है और पिछले एक आध साल में बहुत बार एसएससी ने इसे रिपीट किया है, तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा इसे। यदि ए और बी का तृतीयानुपाती, ध्यान दीजिए अब की बार ए और बी का तृतीयानुपाती और एबीसी का चतुर्थानुपाती का अनुपात बताया उसने, अनुपात बताया है और बी और सी का अनुपात आपसे पूछा है। चलिए भाई ए बी का तृतीयानुपाती क्या होता है, तो आप कहेंगे सर ए बी का तृतीयानुपाती होता है ए अनुपात बी बराबर बी अनुपात कबूतर। तीसरे आदमी को आप कैसे कबूतर मानिए यहाँ, तो तृतीयानुपाती के बराबर क्या आएगा, आप कहेंगे सर बी गुणा बी आएगा और बटे में ए आएगा, ये तृतीयानुपाती हो गया। ध्यान दीजिए, फिर कह रहा है चतुर्थानुपाती, तो ए अनुपात बी बराबर होगा सी, चतुर्थानुपाती को ख खरगोश मानिए तो सी अनुपात ख खरगोश करिए, फिर मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर, तो ख बराबर क्या आएगा, कैसे ए गुणा होगा, क नीचे जाएगा।
बी गुणा सी बटा ए बचेगा आपके पास में। ये चतुर्थानुपाती होगा और हमने इस चतुर्थानुपाती को देख लिया है। अब प्रश्न ने कहा है कि जो तृतीयानुपाती है और चतुर्थानुपाती है उनका अनुपात आपको दिया है, तो अनुपात इनका मैं बनाता हूं, तो ध्यान दीजिए बी गुणा बी बटा ए का अनुपात मैं लगाऊं बी गुणा सी बटा ए के साथ, वो प्रश्न के अनुसार दिया है तीन अनुपात चार। अब मेरे भाई ए से तो ए को काट दीजिए आप, जैसे ही मैं ए को ए से काटता हूं उसके बाद में यहां बी से बी को काट दिया तो बी अनुपात सी मेरा आ गया तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी आ गया तीन अनुपात चार। प्रश्न ने बी अनुपात सी ही पूछा है तो मेरा जवाब तीन अनुपात चार ही हो जाता। ये ध्यान दीजिए, मान लो प्रश्न ने पूछा होता सी अनुपात बी, तो फिर सी को मैं पहले लिखता, चार पहले लिखता और तीन बाद में लिखता। बेहद आसान था, कर सकते थे, ये पूछा नहीं है। तीन अनुपात चार आपका उत्तर होता सेकंड वाला। तो जब भी कहे तृतीयानुपाती और चतुर्थानुपाती का अनुपात ये है, तो पहले उनके तृतीयानुपाती के संबंध को बिल्ड कीजिए, फिर चतुर्थानुपाती के संबंध को बिल्ड कीजिए, ए बी सी के साथ ही बिल्ड कर लीजिए, फिर उनका अनुपात लगाइए, उसमें से कुछ कटता है उसे काटिए, बचेगा जो वो अनुपात बचेगा। बेहद आसान था क्वेश्चन। चलिए बढ़ते हैं आज के अंतिम क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, एक्स और वाई के तीसरे समानुपाती, सेम पिछला ही क्वेश्चन है, इनका जो तीसरा समानुपाती है वो, और एक्स वाई जेड के चौथे समानुपाती का अनुपात दे रखा है। एक्स वाई का मेरे भाई तीसरे समानुपाती को आप कैसे कबूतर मानिए, इनके चौथे समानुपाती को खरगोश मानिए। तो यहाँ क्या होगा, एक्स का और वाई का अनुपात बराबर होगा वाई का और कबूतर का। यहां से मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर आएगा, तो कबूतर गुणा एक्स होगा, ये वाई गुणा वाई होगा, एक्स नीचे जाएगा, तो ये तृतीय समानुपाती आएगा। साथ ही साथ मैं चौथा समानुपाती निकालूं, एक्स का अनुपात वाई के साथ बराबर हो जाएगा जेड का अनुपात, चौथा अनुपाती ख खरगोश माना है। मध्य पदों का गुणनफल बाह्य के बराबर करूंगा तो बाह्य में खरगोश गुणा एक्स आएगा, अंदर वाई गुणा जेड और ये एक्स भी नीचे जाएगा। डायरेक्ट दे रहा हूं मैं भाग, ऐसे ही दीजिएगा। इन दोनों का भी आप अनुपात लगाएं, इन दोनों का यानी तृतीयानुपाती और चतुर्थानुपाती का भी आप अनुपात लगाएं, तो y गुणा y बटे x अनुपात y गुणा z बटे x, ये आप अनुपात लगाएं तो प्रश्न में आपको उसका अनुपात दिया है सात अनुपात बाईस। बहुत आसान, x से x काट दीजिए, y से y काट दीजिए, y अनुपात z आएगा मेरे भाई सात अनुपात बाईस। लेकिन ठहरिए, अभी आपसे क्या पूछा है, तो आप कहेंगे सर y अनुपात z नहीं पूछा, y। कुछ लोग क्या करते हैं सात और बाईस को उत्तर मान लेते हैं, गलत बात है। यहां देखो y पहले और z बाद में आया है, प्रश्न ने पूछा है z पहले और y बाद में, तो इनका क्रम बदल दीजिए, इतना कोई ज्यादा नहीं है, बस क्रम को बदल दीजिए। Z को पहले लिखेंगे तो बाईस को पहले लिख दीजिए और y को बाद में, यानी कि सात को बाद में, बाईस अनुपात सात ये आपका आंसर हो जाता। तो कमाल के प्रश्न थे लास्ट के दो, है आसान लेकिन थोड़े से मॉडरेट तरीके से पूछे हुए हैं। ध्यान रखिएगा आगामी एग्जाम में जब भी आए तो वीडियो को एक बार देखिए, दो बार देखिए, और हमारा काम आपको पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर जरूर करके जाइएगा और एक प्यारा सा कमेंट आप जरूर छोड़िएगा मेरे लिए, जिससे मैं आगे कुछ आपकी बेहतरी के लिए काम कर पाऊं। तो ये आज का वीडियो यहीं पर हम समाप्त करते हैं। अब आगे हम इसी सिलसिले में प्रथमानुपाती, मध्यानुपाती ये नेक्स्ट टाइम मिलेंगे। कल के वीडियो में देरी से देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट में देखिए, ये सारे वीडियो आ गए हैं। टाइम हो तो उनको जल्दी से जल्दी देखें, प्रैक्टिस लगा लें पीडीएफ से और मैथ्स को बेहतर बनाते रहिए मेरे साथ। तो प्रथमानुपाती की वीडियो में हम मिलते हैं। आज हमने कुछ ये प्रश्न डिस्कस करे हैं जो आपकी स्क्रीन पे चल रहे हैं, आप इनका क्विक रिवीजन अवश्य करें। लास्ट में आप इसको ऐसे क्विकली देखें कि पहले में क्या किया था, दूसरे में क्या किया था, तीसरे में क्या किया था, तीसरा अनुपाती कैसे निकालते हैं। ऐसे कुछ प्रश्न आप अपने आप से कर लीजिएगा कि क्या किया। मूल टॉपिक का निचोड़ या क्वेश्चन की प्रकृति का निचोड़ आपको आना चाहिए। ऐसे मुख जबानी की तृतीयानुपाती ऐसे निकालते हैं, तीसरे को कुछ मानते हैं, पहले दो का अनुपात अगले दो के अनुपात के बराबर कर लेते हैं, फिर मध्य पदों का गुणनफल बाह्य पदों के गुणनफल के बराबर करते हैं, कुछ कटता है उसे काट लेते हैं। और ये तमाम प्रश्न आज मैंने आपको दिखाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा और हंसते मुस्कुराते रहिएगा। धन्यवाद।